Hello students, welcome to my channel. Today we are going to cover the part 4, the rise of nationalism in Europe. We were uh, studying about the society of Europe. Europe की सोसाइटी के बारे में समझ रहे थे हम लोग, ठीक है। और हमने यूरोप की सोसाइटी की जो थिंकिंग थी, लोगों की ये सोच थी, किस किस तरीके की सोच निकल के बाहर आ रही थी, लोग क्या करना चाह रहे थे, किस तरीके की गवर्नमेंट चाह रहे थे, नेशन स्टेट क्यों चाह रहे थे, इसके बारे में हमने थोड़ा सा बहुत थोड़ा बहुत पढ़ा था। जैसे कि लास्ट टाइम हमने पढ़ा था लिबरलिज्म के बारे में, यानी कि लिबरल नेशनलिज्म के बारे में पढ़ा था कि एक सोसाइटी थी जो कि लिबरल नेशनलिज्म चाहती थी कि यूरोप में एक लिबरल लिबरल नेशनलिज्म आ जाए, यानी फ्रीडम हो और लोगों के अंदर एक नेशन स्टेट की भावना हो, ठीक है। आज हम बात करने वाले हैं दूसरी टाइप ऑफ थिंकिंग की। एक और दूसरे तरीके की थिंकिंग चल रही थी उस टाइम पर यूरोप के अंदर। ये बात है 1815 की। Let us begin. देखो, ये थिंकिंग है न्यू कंजर्वेटिज्म की, ठीक है। कंजर्वेटिज्म, कंजर्वेटिव कंजर्वेटिज्म या कंजर्वेटिव वेटिव्स क्या होते हैं? वो होते हैं रूढ़िवाद, रूढ़िवादी या रूढ़िवाद, ठीक है। क्या होता है कंजर्वेटिज्म? तो देखो, मैं एक बात बताता हूँ तुम्हें। जो यूरोप वाला पार्ट था वहाँ पर बहुत सारी सोसाइटीज़ थी, अभी तक कोई नेशन स्टेट नहीं बना हुआ था, किंगडम्स थे बहुत सारे, ठीक है। अब हम बात कर रहे हैं कि सोसाइटी किस तरीके की थी। तो ऐसे ही 1815 के आसपास लोगों के जो लोग, बहुत सारे लोग थे वहाँ पर जो कि एक ऐसी गवर्नमेंट चाहते थे कि जो कंजर्वेटिव्स से मिलके बने, ठीक है। तो ये क्या होती है कंजर्वेटिज्म, इसको समझते हैं। After the defeat after the defeat of Napoleon in 1815, European governments were driven by the spirit of conservatism, ठीक है। ये कब हुआ? हम 1815 की ही बात क्यों कर रहे हैं? क्योंकि 1815 तक नेपोलियन ने बहुत सारा एरिया यूरोप का कैप्चर किया हुआ था और ज़्यादातर लोग इन्फ्लुएंस थे नेपोलियन से ही और उसी का राज चल रहा था। लेकिन बैटल ऑफ वाटरलू में, जो कि फोर मेजर कंट्रीज थी, वो लड़ रही थी नेपोलियन के ख़िलाफ़, ठीक है। वो नेपोलियन को हरा देते हैं बैटल ऑफ वाटरलू में। बैटल ऑफ वाटरलू ये हुई थी रशिया के आसपास, ठीक है, याद रखना इसे। और इस बैटल के अंदर नेपोलियन हार जाता है और चार मेजर जो कंट्रीज थी जो साथ मिलके लड़ रही थी वो जीत जाती हैं, ठीक है। तो वहीं से ये जो सोच है कंजर्वेटिज्म की, कि क्योंकि अब जैसे ही नेपोलियन हार जाता है तो सब लोग ये चाह रहे होते हैं कि अब रूल कैसे होगा यूरोप पर, ठीक है, उसके ऊपर विचार हो रहा होता है। और तभी यहाँ पर से ही एक थिंकिंग उभर के आती है जिसे कहा गया है कंजर्वेटिज्म, ठीक है।
तो कंजर्वेटिज्म कैसी थिंकिंग होती है? A political philosophy that stress the importance of tradition, established institutions and customs and preferred gradual development to quick changes. ठीक है, कंजर्वेटिज्म एक तरीके से तुम ये सोचो कि पुरानी थिंकिंग होती है, ट्रेडिशनल थिंकिंग होती है। ठीक है, लोग ऐसे लोग जो कि ज़्यादातर ये सोचते हैं कि पुरानी जो पुराना जैसा गवर्नमेंट थी वैसी ही गवर्नमेंट होनी चाहिए। तो वो लोग एक ऐसा पॉलिटिकल फिलॉसफी जिसमें स्ट्रेस दिया जाए इम्पोर्टेंस ऑफ द ट्रेडिशंस, यानी पुरानी जो सोच थी उसको ज़्यादा इम्पोर्टेंस दी जाती थी, और ये लोग चाहते थे कि वापस से मोनार्की सिस्टम आ जाए। ठीक है, यानी कि एक तरीके से ऑर्थोडॉक्स सोच थी इनकी, पुराने ये ज़्यादातर चेंजेस नहीं चाहते थे, और ये लोग ये सोचते थे कि जैसी गवर्नमेंट पहले थी वैसी ही गवर्नमेंट को वापस से इस्टेब्लिश कर दिया जाए, और जो चेंजेस हो रहे हैं वो केवल धीरे धीरे हों, एकदम से चेंज ना कर दिया जाए। जैसे कि नेपोलियन या कोई, जैसे नेपोलियन की मोनार्की सिस्टम था, ठीक है, उससे पहले बहुत सारे कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की आई, बहुत सारे चेंजेस हुए थे फ्रांस के अंदर, तो वो एकदम से एब्रप्ट चेंजेस नहीं चाहते थे ये लोग। ये कौन से लोग थे जो कि धीरे धीरे चेंजेस चाहते थे, और इनकी थिंकिंग थी कि एक मोनार्की सिस्टम बहुत सही सिस्टम है और उसी को हमें वापस से इस्टेब्लिश कर देना चाहिए यूरोप के अंदर। ठीक है, तो जो कंजर्वेटिज्म वाली थिंकिंग थी इसमें भी कुछ आ, दो ग्रुप बने हुए थे। कुछ लोग ऐसे थे जो कि सिर्फ ये चाहते थे कि मोनार्की सिस्टम वापस आ जाए, जो चर्चेस हैं जो कि नेपोलियन ने बंद करा दिए थे, ठीक है, प्रॉपर्टीज़ जो है उसको हमें प्रिजर्व करके रखना चाहिए, फैमिलीज़ को प्रिजर्व करके रखना चाहिए। एक थिंकिंग एक थिंकिंग ये थी। और कुछ लोग जो ज़्यादातर कंजर्वेटिज्म्स थे वो लोग ये सोचते थे, देखो पहली वाली की थिंकिंग मैं तुम्हें बता देता हूँ। First type of conservatism thinking, conservatives wanted to restore traditional institutions of state and society like the monarchy, यानी कि वो वापस से चाहते थे कि राजाशाही वापस आ जाए, यानी राजा का जैसे राज था पहले सेवनटीन एटी नाइन से पहले, रिवॉल्यूशन ऑफ फ्रांस से पहले वो वापस आ जाए, चर्चेस को वापस से रिस्टोर कर दिया जाए, सोशल हिरार्की आ जाए, यानी कि जैसे स्टेट वाला था ना, first state, second state, third state, उसी तरीके का सिस्टम आ जाए। Property and the family should be preserve, property को फैमिली को प्रिजर्व करे गवर्नमेंट, इस तरीके का कोई सिस्टम हो। और कुछ लोगों की थिंकिंग थोड़ी सी अलग थी, लेकिन वो भी कंजर्वेटिज्म ही थे, लेकिन उनकी थिंकिंग थोड़ी सी चेंज हो गई थी।
तो वो क्या थी? Most conservatives however did not want the society to return to the pre revolutionary days. ज़्यादातर जो कंजर्वेटिज्म थे, कंजर्वेटिव्स थे, कंजर्वेटिव्स कौन होते हैं? जिनकी सोच रूढ़िवादी होती है, ठीक है, उन लोगों को कहा, क्या कहा जाता है? कंजर्वेटिव्स। तो वो जो कंजर्वेटिव्स थे वो लोग चाह, वो नहीं चाहते थे कि जो प्री रिवॉल्यूशनरी डेज थे, यानी कि मोनार्की सिस्टम जिस तरीके का 1789 से पहले था वो ही वापस आए। तो वो लोग क्या चाहते थे? However, they believed that the changes introduced by Napoleon could be strengthen, could strengthen traditional institutions like monarchy. वो चाहते थे कि जो नेपोलियन ने चेंजेस किए हैं उन्हीं चेंजेस को हमें अभी कैरी फॉरवर्ड करना चाहिए, क्योंकि वो जो चेंजेस नेपोलियन ने किए हैं वो बहुत ही स-, अच्छे चेंजेस हैं, ठीक है, और ट्रेडिशंस को ही स्ट्रेंथन करते हैं, मतलब उसने कुछ हेल्प ही की है हमारे ट्रेडिशंस को बचाने के लिए। और वो भी एक तरीके से, अ, मोनार्की सिस्टम ही था, क्योंकि नेपोलियन ने अपने आप को राजा बना दिया था, एम्परर ऑफ द फ्रांस घोषित कर दिया था, तो वो भी एक मोनार्क, मोनार्कल सिस्टम था, ठीक है। लेकिन जो उनको नेपोलियन की सबसे बढ़िया बातें लगी या उनका जो उसका एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम उन्हें पसंद आया वो क्या था? A modern army, efficient bureaucracy, a dynamic economy, abolition of serf-, serfdom and feudalism could strengthen the autocratic monarchy of Europe. ठीक है, जो दूसरी तरीके की सोच रखते थे, जो दूसरे टाइप के लोग थे, जो दूसरे टाइप की थिंकिंग रखते थे, वो लोग ये सोचते थे कि जो नेपोलियन ने चेंजेस किए हैं, जैसे कि मॉडर्न आर्मी, जो उसने आर्मी को बहुत मॉडर्नाइज कर दिया था, एफिशिएंट ब्यूरोक्रेसी थी, यानी कि जो ऑफिसर्स थे उनके बहुत ही अच्छे थे, अ डायनामिक इकॉनमी, जो उसकी मतलब वेल्थ थी फ्रांस की वो इंक्रीज होती जा रही थी, और जो उसने सर्फडम और फ्यूडलिज्म, जो कि दो बहुत ही बेकार चीज़ें थी, जैसे कि सर्फडम में भी क्या होता है, लेबर की तरह आपको काम करना पड़-, पड़ता है दूसरे के खेतों में, और फ्यूडलिज्म में भी इसी तरीके का काम होता है, या तो आपको घर पे काम करना होता है या फिर फील्ड्स में काम करना होता है, तो आप बंधुआ मजदूरों की तरह काम करते हो, तो वो ख़त्म कर दिया था नेपोलियन ने। तो ये वाला सिस्टम वो चाहते थे कि ये, ये जो नेपोलियन ने किया था वो चेंजेस को ऐसे का ऐसे ही रहना दिए, रहने दिया जाए। इससे क्या होगा, जो मोनार्कियल सिस्टम है वो और ज़्यादा स्ट्रेंथन होगा, यानी उसकी स्ट्रेंथ इंक्रीज ही होगी। तो ये सारी थिंकिंग थी कंजर्वेटिज्म की है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन तुम्हें नोट डाउन कर लेना है और आंसर लिखना है। अब हम बात करते हैं 1815 की ही, जब बैटल ऑफ वाटरलू में नेपोलियन हार गया था और जो फोर मेजर कंट्रीज़ थी जो जिन्होंने एक साथ ग्रुप बना के उसको हराया था, तो वो एक Congress of Vienna बुलाते हैं। ये क्यों बुलाई जाती है, रीज़न क्या था इसका? कांग्रेस का मतलब होता है एक तरीके से मीटिंग होती है, ठीक है। और क्योंकि ये वियना वियना में हुई थी तो इसलिए इसका नाम Congress of Vienna रखा गया है। एक तरीके की मीटिंग थी, ठीक है। जो चारों कंट्रीज थी जो लोग जीते थे उनमें कौन कौन था? इंग्लैंड यानी कि Britain, Russia, Prussia and Austria, ठीक है। These are the four victorious countries. तो ये चार कंट्रीज थी, कौन कौन सी? Britain, Russia, Prussia and Austria. तो ये वियना में मिलते हैं। क्यों मिलना था इनको? क्योंकि देखो ये जीत चुके थे, जो नेपोलियन को इन्होंने हरा दिया था और वो एरिया इनके अंडर आ चुका था, ठीक है। टेरिटरी वर्ड का मतलब यहाँ पर रीजन होता है, रीजन का मतलब होता है वो एरिया, ठीक है। तो क्योंकि उन्होंने नेपोलियन को हरा दिया था तो इसलिए अब जो एरिया है उसका डिवीजन होना था और उसके ऊपर बातचीत होनी थी, ठीक है। बेसिकली यूरोप पे जो कंट्रोल है वो किसका रहेगा ये आपस में डिसाइड करने वाले थे इस मीटिंग के अंदर, ठीक है। Capital of the Habsburg empire, क्योंकि uh, देखो वीना में ही क्यों मीटिंग हुई, क्योंकि वहाँ पर एक बहुत मेजर एम्पायर था उस टाइम पर, किंगडम से बड़ा होता है एम्पायर, ठीक है। तो उस टाइम पे एक बहुत बड़ा एम्पायर था उस टाइम पे, कौन सा था वो? हैब्सबर्ग एम्पायर, जिसके बारे में हमने लास्ट टाइम पर भी बात की थी। उनका उसका कैपिटल था वियना, तो वहाँ पर ये मीटिंग हुई थी, ठीक है। To decide the future of the Europe, तो फ्यूचर यूरोप का क्या फ्यूचर होगा उसके बारे में डिसाइड करने के लिए मीटिंग हुई थी, ठीक है। They assembled at the Vienna to draw up a settlement for Europe. तो मैंने यहाँ पर कुछ रीजंस लिखे हुए हैं कि ये कांग्रेस की मीटिंग क्यों हुई थी, ठीक है। पहला रीज़न तो तुम्हें मैंने बताया, to discuss the future of the Europe, ठीक है, ये है पहला point, to discuss the future of the Europe. दूसरा क्या था, it they assemble at the Vienna to draw up a settlement for Europe. तो वही मैंने कहा ना, सेटलमेंट होना था क्योंकि चार कंट्रीज थी, तो वो जो टेरिटरी उन्होंने जीती थी उसको डिवाइड करना था। The delegates drew up the treaty of Vienna. Treaty का मतलब यहाँ पर क्या होता है, एक तरीके का पीस एग्रीमेंट होता है, ठीक है। क्या होता है? पीस एग्रीमेंट। जब भी कभी लड़ाई होती है उसके बाद होता है पीस एग्रीमेंट, उसे ट्रीटी कहा जाता है। They wanted to undo the changes introduced by the Napoleon. तो जो ये ट्रीटी थी इसमें ये लोग जो भी नेपोलियन ने चेंजेस किए थे उसको वापस से अंडू कर, अंडू करने का मतलब ये है वापस से रीस्टोर करना चाह रहे थे, वो सब चीज़ें चेंजेस कर, जो चेंज नेपोलियन ने किए थे उन सबको ख़त्म करना चाह रहे थे, वो वापस से पुराना सिस्टम लाना चाह रहे थे। The Napoleonic wars had wiped off many old kingdoms, क्योंकि नेपोलियन की जो, नेपोलियन ने जो 20 साल तक लड़ाइयाँ लड़ी उसने बहुत सारे जो पुराने किंगडम्स थे उन सबको ख़त्म कर दिया था पूरी तरीके से।
तो वो वापस से रिस्टोर करना चाह रहे थे, क्योंकि मैं बता रहा हूँ ना तुम्हें कि कंजर्वेटिज्म सोच थी उनकी। उनको ये लगता था कि जो पुराना सिस्टम था वो पुराना सिस्टम ही वापस लाना चाहिए, तभी आ, हम सुखी रह सकते हैं, ठीक है। The main territorial changes were introduced with the view to keep France under check, ठीक है। बहुत सारे टेरिटोरियल चेंजेस किए गए। टेरिटोरियल चेंजेस का मतलब ये होता है कि एरिया जो है, लैंड का एरिया बहुत सारा चेंज किए गए ताकि जो फ्रांस है उसका जो एरिया है वो एक्सपेंड ना हो, इंक्रीज ना हो। तो इस विचार से उन्होंने ये किया था, ठीक है। वो मतलब एक तरीके से ये चाहते थे कि फ्रांस का जो एरिया है अब वो आ, सीमित कर दें, बिल्कुल मतलब कंट्रोल में ला दें। फ्रांस जो है अब कभी भी अपना एरिया इंक्रीज ना कर सके। मैं बताऊंगा ये किस तरीके से वो करते हैं आगे। The conservative rulers did not want any great upheaval, मतलब जैसे रिवॉल्यूशन पहले हुआ था ना फ्रांस में, इस तरीके का कोई रिवॉल्यूशन वो दोबारा नहीं चाहते थे, मतलब फिर से कोई उथल पुथल ना हो, इस तरीके का रूल वो चाहते थे। वो चाहते थे एक लॉन्ग रूल हो, ठीक है। तो ये इस इस तरीके के मेन ऑब्जेक्टिव्स थे, ठीक है। एक और मेन ऑब्जेक्टिव था इसका, the main objective was to redraw the political map, जो मैं बता ही रहा हूँ कि पॉलिटिकल मैप को रीड्रॉ करना था, and to settle the issues arising from the French revolutionary wars and the Napoleonic wars. जितने भी इश्यूज हुए थे फ्रांस, जो फ्रांस जो फ्रांस की रिवॉल्यूशन हुई थी उसके कारण, और जो नेपोलियन ने लड़ाइयाँ लड़ी थी उसके कारण जो भी लोगों में थोड़ी सी हलचल थी और बहुत सारी प्रॉब्लम्स थी, उन सब प्रॉब्लम्स को वो ख़त्म करना चाह रहे थे एक तरीके से। The immediate background was the defeat and the surrender in May 1814 which brought an end to the 20 years of continuous war. क्योंकि नेपोलियन बहुत सालों से लड़ाई लड़ रहा था, ठीक है, और जैसे ही उसकी डेथ हो जाती है after the battle of Waterloo, तो ये वॉर जो है ख़त्म हो जाती है और ये ट्रीटी ऑफ वियना उसी का एक सबूत है, एक तरीके से पीस एग्रीमेंट है, ठीक है। तो क्या क्या चेंजेस आए वियना में, Congress of Vienna में, इसको हम समझते हैं मैप के थ्रू। देखो, territorial changes made at the Congress of Vienna, कौन कौन से टेरिटोरियल चेंजेस आए, ठीक है। हम समझ रहे हैं कि जब treaty of treaty of Vienna हुई तो वहाँ पर कौन कौन से चेंजेस आए थे, ठीक है। पहला चेंज देखो क्या आया था, the Bourbon dynasty which was ruling in the France before the revolution of 1789 was restored to the throne. France lost the territories which had annexed under the Napoleon. तो सबसे पहला चेंज क्या आया? सबसे पहला मैंने बोला कि क्या कौन सी थिंकिंग है जो इसको रूल कर रही है, अब 1815 के बाद रूल करेगी, वो रूल वो है थिंकिंग कंजर्वेटिज्म की। कंजर्वेटिज्म का मतलब पुराना रूल, पुराना रूल का मतलब ये है, फ्रांस में पुराना रूल कौन सा था, क्लास नाइन्थ में तुमने ये पढ़ा होगा, कि वहाँ पर बॉर्बन फैमिली या बॉर्बन डायनेस्टी रूल करती थी उस टाइम पर, ठीक है। तो जब ये 1815 का या कांग्रेस मीटिंग हुई थी तब इन्होंने वापस से फ्रांस के अंदर क्या किया, रिस्टोर कर दिया बॉर्बन डायनेस्टी को। किसको? बॉर्बन डायनेस्टी को क्या कर दिया उन्होंने, रिस्टोर कर दिया, यानी कि वापस से वो जो राजा थे बॉर्बन फैमिली के, उन्हीं के किसी एक राजा को राजा बना दिया गया, उसी फैमिली से किसी को राजा बना दिया गया और फिर से मोनार्की सिस्टम वहाँ पर फ्रांस में वो ले आए थे। और एक और बात, जो नेपोलियन ने वहाँ पर बहुत सारी लड़ाइयाँ जो लड़ी थी और जो उसने कुछ राज्य जीत लिए थे, उन सारे राज्यों को वापस से जो फ्रांस से ले लिया गया और वो आपस में बांट लिया इन चारे चार कंट्रियों ने। तो अभी उसको भी हम समझते हैं। तो पहला क्या किया उन्होंने, सबसे पहला किया कि बॉर्बन डायनेस्टी वाज रिस्टोर्ड, ठीक है, याद रख लेना, बॉर्बन डायनेस्टी वाज रिस्टोर्ड, ठीक है। दूसरा पॉइंट क्या था, the a number of states were set up on the boundaries of the France to prevent France expansion in future. तो इन्होंने क्या कर दिया, प्रिवेंट करी फ्रेंच एक्सपेंशन इन फ्यूचर। तो प्रिवेंट कैसे की, देखो ये फ्रांस अगर मान लो तुम यहाँ पर ये रहा फ्रांस, तो यहाँ पर ये जो छोटी छोटी कंट्रीज है ना, यहाँ पर, यहाँ इसको चारों तरफ से एक इस तरीके से इन्होंने इसकी बाउंड्रीज पर, नॉर्थ की साइड पर बाउंड्रीज पर छोटे छोटे राज्य बना दिए, ताकि ये कभी भी आगे एक्सपेंड ना कर सके, क्योंकि ये इस तरफ से ऐसे जा रहा था एक्सपेंड होता हुआ, ठीक है, तो यानी ऐसे ऐसे ही कैप्चर करता। तो क्या किया इन्होंने, फ्रांस की बाउंड्री करके और वहाँ पर ऐसे छोटे छोटे कुछ राज्य अलग से बना दिए, जैसे कि नीदरलैंड उस टाइम पर बना था, बेल्जियम उस टाइम पर बना था, ठीक है, याद रख लेना, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो, तो पहला पॉइंट था हमारा Bourbon dynasty was restored. Second point है हमारा prevent French French expansion in future. क्या किया उन्होंने, फ्रांस का जो है एक्सपेंशन ना हो, वो बढ़े ना, अपना एरिया इंक्रीज ना कर सके, इस तरीके से उन्होंने बाउंड्री को क्या कर दिया, सीज कर दिया था, ठीक है। अगला है the kingdom of Netherlands together with the Belgium was set up in the north. तो मैंने अभी बताया तुम्हें कि यहाँ पर देखो, यहाँ पर किंगडम ऑफ ये नीदरलैंड्स यहाँ पर इन्होंने स्टोर किया था, और यहाँ पर ये बेल्जियम बेल्जियम को यहाँ पर ये सेटअप कर देते हैं नॉर्थ के अंदर, ताकि फ्रांस जो है आगे वो अपना एरिया एक्सटेंड ना कर सके। और जेनुआ एक नाम से यहाँ पर देखो नीचे दिख रहा होगा तुम्हें, जेनुआ, जेनुआ जो है साउथ में इन्होंने सेटअप किया था, ताकि ये इस तरफ से भी साउथ की साइड से भी एक्सपेंड ना कर सके, एक तरीके से ब्लॉक कर दिया था फ्रांस को एक्सपेंशन से। ऑस्ट्रिया वाज गिवन, तो अब देखते हैं कि बंटवारा कैसे हुआ, जो एरियाज नेपोलियन ने जीते थे उसका बंटवारा कैसे हुआ। तो देखो ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रिया को क्या मिला, ऑस्ट्रिया को मिला लंबार्डी और वेनेटिया, ठीक है। तो लंबार्डी और वेनेटिया किसको मिला? ऑस्ट्रिया को मिला, ठीक है। Which were the parts of the Italy. तो यहाँ पर ये तुम्हें यहाँ पर देखेंगे ये वाले पार्ट्स, ये इटली के पार्ट हुआ करते थे। तो तो बेसिकली अगर तुम बात करो तो नॉर्थ इटली का जो पार्ट था वो किसको मिल गया था? वो मिल गया था ऑस्ट्रिया को। तो ऑस्ट्रियन एम्पायर जो है अब इस पर रूल करने वाला था, ठीक है। Prussia was given the territories in its western frontier. तो पर्शिया देखो यहाँ पर है, तो यहाँ की ही इसको कुछ टेरिटरीज मिली थी इसे। German Confederation if thirty nine state form by the Napoleon was left intact, ठीक है। तो देखो पर्शिया को तो यहाँ की कुछ टेरिटरीज इसको मिली। जो ये जर्मन कॉन्फेडरेशन है यहाँ पर थर्टी नाइन स्टेट्स हुआ करते थे, जिसको किसने बनाया था? नेपोलियन ने बनाया था। इसको कुछ नहीं किया इन्होंने, इसको ऐसे ही छोड़ दिया, ठीक है, इसका कोई चेंज नहीं किया। पर्शिया को सिर्फ वेस्टर्न पार्ट मिला, ठीक है, याद रख लेना। Prussia was given the part of Saxony, ठीक है, उसका नाम था, वो जो एरिया है उस एरिया का नाम देखो यहाँ पर, ये देखो ये दिख रहा है तुम्हें, ये वाला पार्ट किसको मिला? रशिया को, पर्शिया को मिल गया था। तो ये है नाम एस ए एक्स ओ एन, ठीक है। तो ये जो है किसको मिला? पर्शिया को, western part. Russia was given the part of Poland. तो पोलैंड जो है किसके अंडर आ गया था? देखो ये देखो लिखा हुआ है ना किंग, किंगडम ऑफ पोलैंड, ये मिल गया रशिया को। तो अब मैंने बता दिया कि क्या क्या चेंजेस आए थे। पहला चेंज आया था Bourbon family dynasty was restored. Second क्या हुआ था? Expansion, prevent the French expansion in future. और तीसरा ऑस्ट्रिया को कौन सा पार्ट मिला? नॉर्थन इटली का। पर्शिया को क्या मिला? सैक्सोनी। और रशिया को क्या मिला? पोलैंड, ठीक है। The main aim was to restore the old order and to prevent the upheaval which would challenge the older order. तो ये क्यों किया गया था, रिस्टोर क्यों किया गया था? यहाँ पर जितना भी पूरा मतलब देखो जैसे कि फ्रांस में पूरा वापस से बॉर्बन फैमिलीज कर दी थी और बहुत सारे किंगडम्स बना दिए गए थे, सारी कंट्रीज जो भी उन्होंने कैप्चर करी थी नेपोलियन वॉर के अंदर, तो वो वापस से रिस्टोर कर रहे थे पुराना सिस्टम, ठीक है, ताकि कोई भी कोई भी उथल पुथल ना हो, कोई रिवॉल्यूशन ना हो, इस इस वजह से उन्होंने वापस से पुराना सिस्टम रिस्टोर कर दिया था। किसने? इस वियना ऑफ कांग्रेस की मीटिंग में ये डिसाइड हुआ था, ठीक है। तो अब किस तरीके की, किस तरीके का रूल आ गया, तो इस तरीके के रूल को कहा जाता है कंजर्वेटिज्म, ठीक है, कंजर्वेटिव रिजाइम, रिजीम, ठीक है, इसे क्या कहा जाता है? कंजर्वेटिव रिजीम। तो अब जो 1815 के बाद यूरोप में किस तरीके का रूल है? कंजर्वेटिव रिजीम का। तो किस तरीके का रूल होता है ये? What kind of conservative regimes were set up in 1815?
देखो ये होते हैं ऑटोक्रेटिक। ऑटोक्रेटिक क्या होते हैं, जो कि मोनार्कियल सिस्टम होता है, लेकिन इसे कहा जाता है एब्सोल्यूट मोनार्की, यानी कि इसके इसके पास पूरी पावर होती है, ठीक है, एब्सोल्यूट मोनार्की कहा जाता है इसे। Meaning relating to a ruler वो हैज़ अ एब्सोल्यूट पावर, एक तरीके से एक राजा जिसके पास सारी पावर्स उसी अकेले के इंसान के पास हो। ऑटोक्रेटिक मतलब सेल्फ गवर्नमेंट होती है एक तरीके से, तो एक इंसान के पास पूरी पावर हो जाएगी, एब्सोल्यूट पावर हो जाएगी, ठीक है, कोई और डिसीजन मेकिंग में कोई और पार्ट नहीं लेगा, ना ही यहाँ पर कोई रिपब्लिक होगी ना कोई इलेक्शन होगा, तो एक तरीके से मोनार्की सिस्टम है ये, ठीक है। तो अब जो है पूरे यूरोप में ये कंजर्वेटिव रिजीम वापस से इन्होंने रिस्टोर कर दी थी। They did not tolerate criticism and dissent and put down activities that questioned the legitimacy of autocratic government. तो ये लोग ज़्यादा देखो यहाँ पर यूरोप में जब ये ऑटोक्रेटिक गवर्नमेंट लाई गई 1815 के बाद, तब ज़्यादा पसंद नहीं करी गई। क्यों? क्योंकि जो ये ऑटोक्रेटिक गवर्नमेंट थी ये कभी भी टॉलरेट नहीं करती थी क्रिटिसिज्म। क्रिटिसिज्म का मतलब है उसके खिलाफ कोई बातचीत करे, उसके खिलाफ, उसके डिसीजन के खिलाफ कोई बोले, ये लोग ये नहीं चाहते थे, ठीक है। And dissent and put down activities, ठीक है, जो भी काम कर रहे थे उसको अगर उसके खिलाफ कोई भी बात होती थी तो उसको ये ख़त्म करते थे, यानी उसको दबा दिया करते थे। इस तरीके की गवर्नमेंट थी ये। Most of the governments introduce strict censorship. तो इन्होंने क्या किया, सबसे इसको ख़त्म करने के लिए कि कोई हमारे खिलाफ कुछ लिखे ना, हमारे खिलाफ कुछ बात ना करे, मतलब शांति में सब कुछ चलता रहे, इस तरीके का सिस्टम लाने के लिए इन्होंने क्या किया, सेंसरशिप ला दी, यानी कि एक तरीके से रोक लगा दी प्रेस की रिलीज़ पे, यानी कि कुछ भी वो राजा के खिलाफ बात न्यूज़पेपर में, प्रेस में बता नहीं सकते थे without the permission of the king, ठीक है। एंड कंट्रोल द न्यूज़पेपर, तो सेंसरशिप ला के क्या किया इन्होंने, प्रेस को कंट्रोल कर लिया, न्यूज़पेपर्स को, बुक्स को, प्लेस को, सॉन्ग्स को, that reflect the ideas of liberty and freedom. जहाँ पर भी लिबर्टी या फ्रीडम की बात की जाती थी उन सारी जगहों से, किताबों से, प्रेस से, प्ले से, वो वो सारा कंटेंट हटवा दिया करते थे सेंसरशिप से, ठीक है। However the memory of the French Revolution continue to inspire liberals. लेकिन ऐसे बहुत सारे लोग थे जो कि फ्रेंच रिवॉल्यूशन से अभी भी बहुत ज़्यादा प्रभावित थे और अभी भी एक रिवॉल्यूशन की भावना पीछे ही पीछे छुप के यानी अंडरग्राउंड चल रही थी, ठीक है।
वो अभी भी बहुत सारे लोग ऐसे थे जो ये चाहते थे कि हम फ्री हो जाएं, हमें ये गवर्नमेंट पसंद नहीं आई, ठीक है। One of the major issues by the liberal nationalist was the freedom of the press. और मेन प्रॉब्लम कहाँ पर आ रही थी? वो प्रॉब्लम आ रही थी फ्रीडम ऑफ प्रेस में, ठीक है। क्योंकि राजा ने क्या किया हुआ था, जो ये जो ऑटोक्रेटिक गवर्नमेंट थी इसने क्या किया हुआ था, प्रेस पे पूरी तरीके से अपना कंट्रोल था उनका। तो मीडिया के थ्रू या प्रेस के थ्रू कोई भी अपनी बात आगे रख नहीं पा रहा था, तो उनकी जो बातें थी रिवॉल्यूशनरीज की, वो लोगों तक पहुंच नहीं पा रही थी, ठीक है। तो अब ये जो रिवॉल्यूशनरीज हैं, जो ये अपनी बात रखना चाह रहे थे, इन्होंने किस तरीके की आइडियोलॉजी थी इनकी, क्या सोच थी इनकी, उसको समझते हैं, और कौन-कौन से रिवॉल्यूशनरीज आए और क्या किस तरीके से इन्होंने रिवॉल्यूशन किया, हम वो अभी समझेंगे। देखो, अब तुम ये बात समझो कि कोई भी सरकार आती थी उस टाइम पर यूरोप में, जब तक नेशन स्टेट नहीं बना था और रिपब्लिक नहीं बना था, जब तक वो हर एक सरकार को अपोज करने के लिए कोई ना कोई रिवॉल्यूशनरी ग्रुप उभर के आ ही रहा था, ठीक है, क्योंकि लोग खुश नहीं थे अपने गवर्न अपनी गवर्नमेंट से, और वो जो राजाशाही है उसको ख़त्म करना चाह रहे थे किसी ना किसी तरीके से। तो हम बात करते हैं रिवॉल्यूशनरीज की, जो कि रिवॉल्यूशन करते हैं उनको कहा जाएगा रिवॉल्यूशनरीज। तो उनकी क्या आइडियोलॉजी थी, क्या थिंकिंग थी, क्या सोचा करते थे, तो वो समझते हैं। देखो, Ideologies of the revolutionary. After 1815, the fear of repression drove many revolutionaries underground. तो अभी मैं बता रहा था कि कंजर्वेटिव रिजीम चल रही थी जिसमें पूरी तरीके से दबा रखा था राजा ने किसको, प्रेस को, मीडिया को, ठीक है, और लोगों को भी बहुत दबाया जा रहा था। और रिप्रेशन का मतलब भी यहाँ पर क्या है, दबाना। तो after 1815 fear of repression drove many revolutionaries underground. तो दबाने की वजह से, यानी जो भी बात अपनी रखता था उसी को दबा दिया जाता था, गवर्नमेंट उसे दबा दिया करती थी। तो इसी वजह से बहुत सारे जो रिवॉल्यूशनरीज थे वो अंडरग्राउंड हो गए। अंडरग्राउंड का मतलब वो छुपे रहे और अपना काम जो है बहुत साइलेंटली किया करते थे, वो पीछे से कर रहे थे काम, किसी को पता ना चले इस तरीके से। बट did not, मतलब वो काम ज़रूर कर रहे थे लेकिन वो शांति से पीछे से काम कर रहे थे, सीक्रेटली काम किया करते थे। तो इसी वजह से अगर तुम देखोगे कि 1815 के बाद बहुत सारी सीक्रेट सोसाइटीज़ बनी। क्या बनी? Secret societies to spread their ideas and to train other revolutionaries. अपने आइडियाज़ को बताने के लिए कि हम क्या सोच रहे हैं और हमें किस तरीके से रिवॉल्यूशन करना है आगे, उसके लिए जो लोगों को सिखाया जाता था, ट्रेन किया जाता था, वो सीक्रेटली हुआ करता था उस टाइम पर, ठीक है। To be a revolutionary at a time meant, तो उस टाइम पर रिवॉल्यूशन का क्या मतलब हुआ करता था?
उस टाइम पर रिवॉल्यूशन का मतलब होता था fight for the liberty and freedom. अब देखो, अब बात आने लगी थी हमें गवर्नमेंट नहीं बदलनी, हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए लिबर्टी एंड फ्रीडम, ठीक है, हमें आज़ादी चाहिए और फ्रीडम चाहिए। To oppose monarchical government established after the Congress of Vienna. जो ये मोनार्कियल गवर्नमेंट, ठीक है, जो एक तरीके की मोनार्कियल गवर्नमेंट इन्होंने इस्टेब्लिश कर दी है, जो ऑटोक्रेटिक गवर्नमेंट इस्टेब्लिश कर दी है Congress of Vienna ने, उसको वो अपोज किया करते थे, उसके अगेंस्ट बात किया करते थे और वो ये कहा ये कहा करते थे कि हमें ये वाली मोनार्कियल गवर्नमेंट नहीं चाहिए। Many revolutionaries wanted to establish nation state, और बहुत सारे रिवॉल्यूशनरीज थे उस टाइम पर जो कि अब किसकी मांग उठाने लग गए थे, नेशन स्टेट की, राष्ट्र की, एक नया राष्ट्र बनाया जाए, हमारा एक अलग राष्ट्र हो, ठीक है, जहाँ पर क्या हो, इलेक्शंस हो, रिपब्लिक हो, हम लोग, हमारा एक मुखिया हो जिसे हम इलेक्ट करें, which was an essential part of their struggle for independence. तो ये तीन उनके मेन एम हुआ करते थे। पहला लिबर्टी एंड फ्रीडम, दूसरा they they were opposing the monarchical government, और अगला है बहुत सारे जो नेशन स्टेट की डिमांड, ठीक है, तो establishment of the nation state. तो इनमें से ही एक रिवॉल्यूशनरी थे Giuseppe Mazinni, ठीक है, इनका नाम था, और ये बड़े फेमस हुआ करते थे उस टाइम पर, और इन्होंने सीक्रेट सोसाइटी बनाई थी, तो इसके बारे में बात करते हैं। देखो, तुम्हें याद होगा कि इटली जो है, जब वियना ऑफ कांग्रेस हुआ तो इटली किसके अंडर आ गया था, ऑस्ट्रिया के अंडर आ गया था, ठीक है, ऑस्ट्रियन एम्पायर के अंडर इटली आ गया था। तो ऑस्ट्रिया जो है अब एक तरीके से कंट्रोल कर रहा था इटली को, नॉर्दर्न इटली को, ठीक है। तो जो इटली के लोग थे, अब ये लोग ये सोचने लगे कि कोई दूसरे देश, दूसरा देश आके हमारे ऊपर कंट्रोल कर रहा है, तो हम तो अब हम वो अपने आप को एक तरीके से ये समझने लग गए थे कि हम तो अगर यूनाइटेड नहीं रहे तो हमारे ऊपर कोई भी कम आके कंट्रोल करने लग जाएगा, तो हमें क्या करना चाहिए, हमें अपने आप को यूनाइटेड बनाना चाहिए, ठीक है, हमें एक एकजुट होना चाहिए, हम लोग अलग अलग हैं इसलिए हमारे ऊपर कोई और राज कर पा रहा है। तो इसी सोच को आगे बढ़ाया बढ़ाया किसने, Giuseppe Mazinni ने, Giuseppe Mazinni, ठीक है। और ये क्या थे, एक पॉपुलर लॉयर थे और राइटर हुआ करते थे, और इन्होंने, ठीक है, इन्होंने स्टार्ट किया लिखना अगेंस्ट the government, और इन्होंने बहुत सारी दो इम्पॉर्टेंट जो थी सीक्रेट सोसाइटीज़ बनाई थी उस टाइम पर इटली के यूनिफिकेशन के लिए। यूनिफिकेशन की बात अभी हम समझेंगे, यानी कि एकजुट होना या एक एक राज्य एक देश बनाने के लिए, ठीक है, क्योंकि उस टाइम उससे पहले इटली बहुत सारे छोटे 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 राज्यों में डिवाइडेड था, ठीक है। देखो मैं तुम्हें एक मैप दिखा देता हूँ यहाँ पर, यहाँ पर देखो, यहाँ पर अगर तुम देखोगे यहाँ पर, तो ये मैप में तुम्हें जो ये इटली देखो दिख रहा है तुम्हें इटली, ये वाला पार्ट है, ये जो है ना ये नीचे ये है इटली। तो ये वाला जो इटली वाला पार्ट है, ये वाला जो पार्ट है, ये, ये जो है, ये बहुत सारे छोटे-छोटे हिस्सों में डिवाइडेड था, यूनिफाई नहीं था ये, ठीक है। तो इसको यूनिफिका, यूनिफाई करने के लिए Giuseppe Mazzini ने, आ, अपना एक नया सीक्रेट सोसाइटी बनाई थी। तो इसके बारे में बात करते हैं। Write a short note on the Giuseppe Mazzini. One such revolutionary was the Giuseppe Mazzini, an Italian patriotic, patriot and nationalist. तो एक इटालियन पैट्रियट थे, मतलब कि इटली के लिए जो देशभक्त होते हैं ना, इटली के देशभक्त थे और नेशनलिस्ट थे, जिन्होंने रिवॉल्यूशन करना स्टार्ट किया था। Together with the Giuseppe Garibaldi, Cavour and Victor Emmanuel, he is considered one of the patron saints of the Italian Risorgimento. ठीक है, ये एक तरीके का ग्रुप होता है, ठीक है, याद रख लेना, एक तरीके का एक ग्रुप होता है जिसमें तीन लोग हुआ करते थे उस टाइम पर, ये फेमस हुआ करते थे। ये देखो, कैवियर, गैरीबाल्डी और मजीनी। तो जैसे कि आप, मैं बता रहा हूँ कि तीन जो इटली को यूनिफाई करने में तीन इंपॉर्टेंट लोग थे, तो ये था कैवियर, कैवियर को कहा जाता था द ब्रेन, गैरीबाल्डी को कहा जाता था द स्वॉर्ड, स्वॉर्ड, स्वॉर्ड होता तलवार, और इसको कहा जाता था, इनको कहा जाता Giuseppe Mazzini को कहा जाता था द हार्ट। ठीक है, याद रखना, ये एक तरीके से ये, ये दिमाग थे कि यूनिफाई कैसे किया जाए, ये उन तलवार यानी लड़, लड़ाके थे जो लड़ाइयाँ करते थे, और ये हार्ट थे मतलब जिसकी वजह से यूनिफाई हुआ। दिल जो थे इटली की, वो कौन किसे माना जाता था, Giuseppe Mazzini को। ठीक है, Mazzini had committed himself to the cause of Italian unification and independence. तो जो Giuseppe Mazzini है, इन्होंने अपनी इटली की यूनिफिकेशन के लिए अपनी पूरी ज़िंदगी उसी पे कुर्बान कर दी थी। He was the member of the revolutionary organizations. बहुत सारी रिवॉल्यूशनरी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिनको, जिनके साथ ये स्टार्टिंग से ही लगे हुए थे। ठीक है, तो क्योंकि ये रिवॉल्यूशन कर रहे थे तो एक टाइम पे ऐसा आता है कि इन्हें ये बोला जाता है या तो आप ये बंद कर दीजिए या फिर आप देश से निकल जाइए। तो फिर ये देश से, मतलब जिस कंट्री में रह रहे होते हैं उस कंट्री से निकल जाते हैं। वैसे ये जेनुआ के होते हैं, याद कर ले, याद रखना, जेनुआ के थे वो। He was born in Genoa, ठीक है, 1807 में इनका बॉर्न, ही वाज बॉर्न। तो उस देश से इन्हें निकाल दिया जाता है क्योंकि ये रिवॉल्यूशनरी ऑर्गेनाइजेशंस में पार्ट ले रहे थे और जबकि मैं बता रहा था कि कंजर्वेटिज्म ने सबको दबा रखा था, जो भी उसके ख़िलाफ़ कोई बात करता था या तो उसे देश से निकाल दिया जाता था या दबा के जेल में डाल दिया जाता था। ठीक है, तो ये देश से निकाल दिए जाते हैं। He was forced to exile. Exile का मतलब यही होता है कि देश निकाला निकाला जाता है। For his revolutionary activities at the age of 24। तो 24 साल की उम्र में जो ये रिवॉल्यूशनरी एक्टिविटीज़ कर रहे थे इसके कारण इन्हें देश से निकाल दिया जाता है और ये फ्रांस में जाके उस टाइम पर बस जाते हैं। He was, he formed an underground society under the name of Young Italy. तो इन्होंने वहाँ पर ही एक सोसाइटी का गठन किया था जिसका नाम क्या था, यंग इटली। ठीक है, It was an association with attracted adherent throughout the peninsula. तो बहुत सारे जो लोग थे, कौन कौन से, स्विट्ज़रलैंड, जर्मनी, इटली, तो वहाँ सब उन सारे लोगों जो थे इस जो सोसाइटी है इसके मेंबर बन गए। तो उनकी थिंकिंग, जिनकी भी थिंकिंग एक जैसी हुआ करती थी, उन वो सारे इस सोसाइटी के पार्ट बन गए। तो याद रख लेना कौन क्या नाम था, यंग इटली। उसके बाद it was founded the Marseilles. He also founded another society. इन्होंने एक और सोसाइटी का गठन किया था जिसका नाम है यंग, यंग यूरोप। तो एक गठन किया था इन्होंने यंग इटली और दूसरा किया था यंग यूरोप। ठीक है, इटली वाली में ज़्यादातर इटली को यूनिफाई करने वाले लोग हुआ करते थे और यंग यूरोप जो है इन्होंने कहाँ पर किया था, बर्न में किया था। अच्छा, यंग इटली की बात करी जाए तो ये कहाँ पर इन्होंने इसकी फाउंडेशन कहाँ रखी थी, तो मार्सलीज में रखी थी। ठीक है, मार्सलेज एक यूरोपियन एरिया है। और ऐसे ही यंग यूरोप की फाउंडेशन कहाँ रखी थी इन्होंने, तो इन्होंने रखी है ये बर्न में, B E R N E. ठीक है, यंग यूरोप की। तो इसमें कौन-कौन मेंबर हुआ करते थे, Poland, France, Italy, German states के लोग हुआ करते थे उस टाइम पर। ठीक है, बहुत पॉपुलर हुए थे ये। अ, इनके जो सोसाइटी थी इनमें अराउंड 60,000 मेंबर्स हुआ करते थे उस टाइम पर, बहुत फेमस हुआ करते थे ये। ठीक है, तो इनके क्या-क्या बिलीफ हुआ करते थे, जैसे कि मैंने बताया था कि Giuseppe Mazzini को क्या कहा जाता था, the heart of the Italian unification कहा जाता था। बिलीफ्स क्या थे इनके, क्या, किस थिंकिंग से ये काम कर रहे थे, तो he believed that the Italian Italy can not exist as a patch work kingdoms and states. क्योंकि अभी देखो पैच वर्क का मतलब क्या है कि जो, जो इटली की मैं बात कर रहा हूँ वो आधा ऐसे ऐसे कुछ हिस्से इसके अलग हैं, कुछ हिस्से अलग हैं, किसी के अंडर है। ये पूरा हिस्सा जो था ये, ये जैसे इटली मान लो तुम, तो इसके बहुत सारे हिस्से और डिवीजन हो रखा था। ठीक है, तो इस वजह से क्या हुआ, ये जो डिवीजन था तो ये पैच वर्क बने हुए थे और इस पे अलग-अलग किंगडम्स राज किया करते थे।
ठीक है। तो इटली जो है एक साथ यूनिफाई होना चाहिए था, ये इनकी थिंकिंग थी। It had to be forged into a single unified republic with its capital at Rome. ये चाहते थे कि यूनिफाई हो, यूनिफाई मतलब एकजुट हो जाए इटली, एक राज्य बन जाए और उसका कैपिटल क्या हो, रोम हो। आज की डेट में इटली का कैपिटल रोम ही है और वो यूनिफाई नेशन स्टेट है आज की डेट में, ठीक है। लेकिन इनकी थिंकिंग उस टाइम पर देखो ऐसी थी। This new Italy would lead other subject peoples to freedom and liberty. और जो ये नया राज्य बनेगा इटली, ये दूसरे लोगों को ये सिखाए फ्रीडम और लिबर्टी के बारे में। A new Europe controlled by the people and not by the sovereigns would replace the older order. वो क्या चाहते थे कि एक नया यूरोप बने, ठीक है। इसलिए ये देखो अपना अपना जो सोसाइटी थी उसका हमेशा नाम क्या रखा करते थे, young, young Europe, young Italy. मतलब वो एक डिफरेंट तरीके की गवर्नमेंट को चाहते थे, जो कि, कि कैसी गवर्नमेंट हो, कंट्रोल्ड बाय द पीपल, लोगों के द्वारा उसे कंट्रोल किया जाए, इस तरीके की गवर्नमेंट हो। By 1840s, Mazzini had become the recognized leader of the Italian nationalist revolutionary movement. 1840s तक मजीनी ने इतना काम कर लिया था कि बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो चुके थे ये Italy nationalist nationalist revolutionary movements में, ठीक है। He was the one of the recognised leaders हो चुके थे, ठीक है। Following his model, secret societies were also formed in Germany, France, Switzerland and Poland. तो क्योंकि इन्होंने बहुत दो बहुत ही फेमस सोसाइटीज़ का गठन किया था, सीक्रेट सोसाइटीज़ का, तो इसी तरीके से इन्हीं के मॉडल पे बहुत सारी और अदर सीक्रेट सोसाइटीज़ बनी, कहाँ पर, जर्मनी, फ्रांस, स्विट्ज़रलैंड, पोलैंड, यहाँ पर भी बहुत सारी सीक्रेट सोसाइटीज़ बनी, जिनका सबका क्या थिंकिंग थी कि वो रिपब्लिक चाहते थे, यानी कि ऐसी गवर्नमेंट जहाँ पर इलेक्शंस हों, हेड जो है वो इलेक्ट किया जाए, and opposition to the monarchy, ठीक है। और वो सब किसको अपोज कर रहे थे, मोनार्की को। इसकी वजह से क्या हुआ, कंजर्वेटिज्म जो थे, कंजर्वेटिज्म जो सरकार थी, जो कंजर्वेटिव्स थे, वो लोग डरने लग गए थे, ठीक है। Metternich called him the most dangerous enemy of the established social order. और मैटरिन मैटरिंग ने इन्हें क्या कहा था, मैटरिंग कौन थे, वो एक्चुअली ऑस्ट्रिया के जो ऑस्ट्रियन एम्पायर था उस टाइम पर उसके चांसलर हुआ करते थे, ठीक है। और उन्होंने ही मीटिंग बुलाई थी, जो Congress of Vienna है की मीटिंग है ना, वो किसने बुलाई थी, मैटरिंग मैट्रिक ने ही बुलाई थी, ड्यूक मैट्रिक नाम हुआ करता था उनका। और उन्होंने कहा था कि जो Giuseppe Mazzini है ये क्या है, ये मोस्ट डेंजरस एनिमी है इस्टेब्लिश सोशल ऑर्डर के, जो अभी चल रहा है सोशल ऑर्डर उसके सबसे खतरनाक दुश्मन कौन है, Giuseppe Mazzini, ठीक है।
तो ये हमारा आज का पार्ट ख़त्म होता है। आगे हम पढ़ेंगे revolutionary acts between the eighteen thirties to eighteen forty eight. Eighteen thirty से 1848 के बीच में कितने रिवॉल्यूशनरी एक्ट्स हुए, क्या-क्या चेंजेस आए जिसकी वजह से नेशन स्टेट बनेंगे दो फेमस, एक तो इटली और एक जर्मनी। उसको पढ़ेंगे हम न, आगे नए पार्ट्स में, ठीक है। इसके क्वेश्चन आंसर्स कर लेना सारे जितने भी मैंने लिखे हैं इसमें।